हेलो स्टूडेंट्स, मैं जतन ठाकुर JE CLASSES Meerut परिवार में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। <clears throat> और लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था वेरिग्नॉन थ्योरम के दो केसेस देखे थे, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट पढ़ा था और लीवर के बारे में जाना था। तो आई होप कि आपने वो लेक्चर ध्यान से देखा होगा और आपके समझ में भी आया होगा। प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट है, ये हमारा न्यूमेरिकल में बहुत काम आने वाला है और आगे का हमारा ये टॉपिक लीवर जो है <clears throat> ये तो अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखता है डेली लाइफ में भी और हमारे सब्जेक्ट के तौर पर भी, ठीक है। तो आपको अच्छे से समझना होगा। ये जो लास्ट वाला जो चैप्टर है आपका, लास्ट वाला यूनिट है मशीन, तो ये जो चैप्टर है ये मशीन का बेस है, ये याद, याद रखना आप लोग, ठीक है ना। ये जो लीवर वाला जो टॉपिक है ये मशीन का बेस है। अगर लीवर के कॉन्सेप्ट को अगर आप नहीं समझ पाए तो मशीन को भी आप नहीं समझ पाएंगे। तो इसलिए आपसे मैं बोल रहा हूं बार बार कि लीवर वाले कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना है, ठीक है। तो मैंने आपको लीवर के बारे में समझाया था, लीवर की डेफिनेशन भी लिखवाई थी मैंने यहाँ पर। तो आज मैं एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूं कि जो लीवर होता है वो कम एफ-, कम एफर्ट में अधिक से अधिक लोड उठा, उठाने की क्षमता रखता है और एक स्थिर बिंदु की, एक स्थिर बिंदु पर रोटेट करता है, जिसको हम क्या नाम देते हैं, फलक्रम, ठीक है। तो मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूं उसका लीवर का। देखिए, मान लीजिए ये लीवर है, ये मान लीजिए लीवर है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा और बड़ा कर देता हूं। ये लीवर है, ठीक है। इसमें एक स्थिर बिंदु बना देता हूं मैं, ये फिक्स पॉइंट है, ठीक है, ये फिक्स पॉइंट है, इसको नाम दे देता हूं मैं बी, इसको नाम दे देता हूं बी, ठीक। एक तरफ पी यानी कि एफर्ट लगाया जाएगा, ठीक है। ये क्या है बेटा, एफर्ट।
एफर्ट, और दूसरी तरफ लोड होगा W लोड, ठीक है। ये पॉइंट मैं दे देता हूं ए और ये सी, ठीक। और इस स्थिर बिंदु के सापेक्ष जो ये रोटेट करेगा तो ये स्थिर बिंदु को हम क्या नाम देंगे, फलक्रम। इसको हम बोलते हैं फलक्रम, ठीक है। ये होता है आपका फलक्रम। तो ये मोमेंट के सिद्धांत पर काम करता है, मैंने बताया था। ये फिक्स पॉइंट है, यहां पर एफर्ट यानी ये भी एक प्रकार का फोर्स है, फोर्स लगाया जाता है। फोर्स से इस फिक्स पॉइंट की कुछ ना कुछ डिस्टेंस होगी, जिसे मैं नाम दे देता हूं ए या स्मॉल ए। इसी को हम बोलते हैं बेटा एफर्ट आर्म। एफर्ट आर्म क्या बोलते हैं, एफर्ट आर्म, ठीक है। यही है हमारी एफर्ट आर्म, प्रयास भुजा। ये लोड है, लोड से फिक्स पॉइंट तक की जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं लोड आर्म। इसको मैं नाम दे देता हूं स्मॉल बी। ये है हमारी लोड आर्म। आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अब थोड़ा दैनिक जीवन से रिलेट करके देखना है इसको। अगर हमारी एफर्ट आर्म छोटी हुई और हम लोड लगाए जा रहे हैं, ये फिक्स पॉइंट है, ये ध्यान रखना। अगर हमारी एफर्ट आर्म छोटी हुई, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए नल, मान लीजिए नल देखा होगा आपने, तो कुछ इस टाइप से उसका ये हत्था होता है नल का, ये पानी खींचता है नीचे से इस तरीके से। यहाँ पे क्या है, ये डब्लू है, ये डब्लू है, ये है यहाँ पर इसका फिक्स पॉइंट, ठीक है, ये इससे थोड़ा कनेक्ट होता है देखिए, और ये है हमारा प्रयास पी, पी, ये हैंड पंप है, ठीक है। इधर से हम पकड़ के इसको चलाते हैं, ठीक है। यहां पर क्या लगाना पड़ता है हमको, एफर्ट लगाना पड़ता है। ये लोड यानी पानी भर के ऊपर लाता है ऐसे, ठीक है। और ये हमारा क्या फलक्रम है, यहां पर ये फिक्स होता है फलक्रम, ठीक है। अब एक बात सोचिए।
ये देखिए लोड आर्म, ये लोड आर्म है ना, यहां से यहां तक, फलक्रम से लोड तक की ये डिस्टेंस कितनी छोटी है और ये डिस्टेंस कितनी बड़ी है। तो एक बात ध्यान रखना, जितनी बड़ी एफर्ट आर्म होगी, ठीक है, तो उस लीवर का लीवरेज उतना ही ज्यादा होगा, यानी कि एफर्ट बहुत कम लगाना पड़ेगा और उस कम एफर्ट में लोड आसानी से उठ के आ जाएगा। ठीक है, अगर आपने कभी देखा होगा, चलाया भी होगा नल को, यहां से पकड़ के अगर आप चलाएं कभी, यहां से पकड़ के, तो बहुत ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एफर्ट आर्म जो होती है हमारी वो छोटी हो जाती है। ठीक है, तो लीवरेज उसी का ज्यादा होगा जिसकी एफर्ट आर्म ज्यादा होगी, ठीक है, और लोड आर्म कम होगी। तो आइए लीवरेज के बारे में उसकी लिखते हैं डेफिनेशन। आई होप कि आप ये समझ गए होंगे। तो लीवरेज देखिए कैसे निकालते हैं, पहले लिखते हैं लीवरेज के बारे में। Leverage, the ratio of effort arm, इसका और इसका रेशियो, ठीक है, एफर्ट आर्म और लोड आर्म का, the ratio of effort arm to and load arm and load arm is called leverage, is called leverage. ठीक है, या फिर this is also known as, इसको हम क्या बोलते हैं, mechanical advantage. It is also known as mechanical advantage, mechanical advantage. आप समझ पा रहे होंगे। तो आइए इसका निकालते हैं। Take a moment about point B. मैंने बोला था मोमेंट कहां पे लिया जाता है, फिक्स पॉइंट। ठीक है, फिक्स पॉइंट क्या है इसका, फलक्रम बी पर लेंगे। ठीक है, तो लेते हैं मोमेंट, इधर बताता हूं मैं। तो लेते हैं take, taking moment about point B. क्या हो जाएगा, P फोर्स है, ठीक है, into effort arm small a, तो P into A is equal to किसके इक्वल, इधर याद कीजिए सेकंड केस वेरिग्नॉन थ्योरम, ठीक है, W into load arm, anti clockwise is equal to clockwise. समझ पा रहे होंगे। इसकी डायरेक्शन देखिए, इस फिक्स पॉइंट के पड़ते घुमाने की प्रवृत्ति इधर को है, ऐसे ही, ठीक है। ये कौन सा है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, और ये क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। तो P into A is equal to W into small b, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपका W अपॉन P, ठीक। इसको W के नीचे ले जाऊंगा और इसको A के नीचे ले आऊंगा, ठीक है। तो मैं इधर बता देता हूं, W upon P is equal to A upon B। तो A upon B का मतलब effort arm upon effort arm upon क्या होगा, लोड आर्म, लोड आर्म। और यही क्या होगा, यही होगा आपका लीवरेज या mechanical एडवांटेज। मैं इधर लिख देता हूं mechanical, mechanical, एक मिनट यहां जगह नहीं बची है, नीचे लिखता हूं। ये हो जाएगा आपका mechanical एडवांटेज। तो आप इससे स्वयं देख सकते हैं कि अगर ऊपर वाला जो, अगर एफर्ट आर्म का जो मैग्नीट्यूड है अगर उसको कम कर दिया जाए तो इस पूरे फ्रिक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या, mechanical एडवांटेज कम हो जाएगा, ठीक है। अगर एफर्ट आर्म के मैग्नीट्यूड को बढ़ा दिया जाए फिर इस टोटल फ्रिक्शन की वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। यानी कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर वाला सिस्टम, न्यूमरेटर ज्यादा होगा तो फ्रिक्शन की वैल्यू ज्यादा होगी। फॉर्मूले से भी समझ सकते हैं, कॉन्सेप्ट से भी समझ सकते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ लीवर्स की। टाइप्स ऑफ लीवर्स, बेटा तीन टाइप के लीवर्स आपको पढ़ने हैं और ये मशीन का बेसिक्स है जो आपका लास्ट वाला यूनिट है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मशीन के बिना आप इंजीनियर नहीं बन सकते हैं, इसलिए लीवर वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना होगा। तो अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ लीवर्स की। तीन टाइप के लीवर्स होते हैं। पहला है simple levers, simple levers. Second bell crank levers, bell crank lever, अभी समझाएंगे ये सब क्या होता है। और तीसरा होता है कंपाउंड लीवर, कंपाउंड लीवर। ठीक है, ये तीन टाइप के लीवर होते हैं, एग्जाम में आते हैं डिस्क्राइब करने के लिए। तो पहले जानेंगे सिंपल लीवर के बारे में। सिंपल लीवर जो होता है ये एक सिंगल लीवर होता है, यानी कि इस सिंपल लीवर को हमने तीन और टाइप में बांटा है। किसके आधार पर? एक फिक्स पॉइंट के आधार पर। जैसे कि ये मान ली मान लीजिए रिजिड बार है, ठीक है, ये कोई जरूरी नहीं है फिक्स पॉइंट इसका यहीं पर हो और ये ऐसे ऐसे करके रोटेट करे, यहां पर भी हो सकता है, ये ऐसे ऐसे भी रोटेट कर सकता है, फिक्स पॉइंट इधर भी हो सकता है, लोड बीच में भी हो सकता है, ठीक है। तो उस आधार पर हमने इस सिंपल लीवर को तीन और मोर टाइप में बांटा है। उसको नाम देते हैं class one, class second, class third. ठीक है, तो आइए हम जानते हैं क्लास वन। क्लास वन में कौन-कौन से सिंपल लीवर आते हैं। मेरे साथ में नोट्स बनाते चलना आप लोग, क्लास में बने हुए नोट्स जरूर बनाने चाहिए। क्लास वन या क्लास फर्स्ट लीवर, देखो इसमें क्या होता है बेटा, जो फलक्रम है वो किस किस के बीच में होता है, लोड और एफर्ट आर्म के बीच में होता है। जो अभी मैंने डायग्राम ड्रॉ किया था वो फर्स्ट क्लास के लीवर का ही था, ठीक है। तो फर्स्ट क्लास में क्या होता है बेटा, fulcrum Fulcrum, fulcrum मतलब fix point, fulcrum between, fulcrum between the load and, load and effort, fulcrum between the load and effort. <clears throat> तो देखिए इसका डायग्राम, ये रिजिड बार, ये फलक्रम बीच में हो जाएगा, ठीक है ना, ये इधर हो जाएगा, ये फलक्रम है। एक तरफ क्या होगा, P यानी एफर्ट, दूसरी तरफ <clears throat> लोड। आपसे इसके एग्जाम्पल्स पूछे जाएंगे। एग्जाम्पल में आप लिख सकते हैं <clears throat> ये फलक्रम है, ये लिख दीजिए आप, ये एफर्ट हो गया और ये हो गया आपका लोड, ठीक है, और ये हो गया आपका फलक्रम, ये हो गया आपका फलक्रम। इसके एग्जाम्पल में सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है सीजर, कैंची आपने देखी होगी, वो बीच में क्या फिक्स पॉइंट रहता है उसका, एक तरफ से किसी को भी कट करती है वो और दूसरी तरफ से हम एफर्ट लगाते हैं अपनी उंगलियां डाल के, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल सीजर। सेकंड सीसॉ, जो बच्चे पार्क में झूला झूलते हैं ना, उसका बीच वाला पॉइंट झूले का फिक्स रहता है, दो तरफ से एक तरफ लोड एक तरफ एफर्ट लगता रहता है, ठीक है, दो बच्चे बैठ के झूलते हैं, तो सीसॉ बोल सकते हैं। ये फर्स्ट क्लास के लीवर में आएगा। बार ऑफ हैंड पंप बताया था अभी मैंने बना के diagram, bar of hand pump यानी नल का हत्था, ठीक है, बार ऑफ हैंड पंप। ये तीन एग्जाम्पल आप इसमें लिख सकते हैं, और भी हो सकते हैं, आप बताइएगा, ठीक है। तो अब हम सेकंड क्लास के लीवर की ओर चलते हैं। सेकंड क्लास लीवर, ये सिंपल लीवर में ही आएंगे तीनों, ठीक है। तो देखिए बेटा इसमें क्या है, लोड, फलक्रम को अगर हटा दें हम यहां से, क्या बीच में आ जाएगा अब, लोड, ठीक है। तो देखिए load between, load between, load between the fulcrum, and load between the fulcrum and effort, ठीक है। यानी कि जो लोड है वो यहां आ जाएगा बीच में, ठीक, और ये फलक्रम किधर चला जाएगा, इधर चला जाएगा। तो देखिए इसको हटा देते हैं यहां से और इस लोड को बीच में ले आते हैं। ये हमने यहां पर फलक्रम बना दिया, ये लोड हो गया हमारा, लोड डब्लू, और ये हो गया फलक्रम। इस डायग्राम को आप बना लेना, ठीक है। आपने अगर इसके एग्जाम्पल देखे होंगे तो देखिए एग्जाम्पल बताते हैं हम आपको। इसमें सरोता, जो आम का अचार पड़ता होगा जब घर पर, तो जो आम काटा जाता है इसके बीच इस टाइप का होता है कुछ, पहले लिख देता हूं मैं, सरोता ही बोलते हैं इसको इंग्लिश में भी, ठीक है। इस टाइप की कंडीशन होती है इसकी कुछ। यहां पर क्या है, फोर्स लगाया जाता है और ये बेचारा बीच में पड़ा है आम, ठीक, ये है इसका फलक्रम, और यहां पर क्या है, लोड लगेगा, ठीक है, यहां पर एफर्ट लगेगा पी, तो ऐसे इसको दबाया जाएगा और आम कट हो जाएगा बीच में से, ठीक है। तो ये सरोता इस सेकंड क्लास के लीवर में आता है। इसमें आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं, bottle opener, bottle opener, bottle opener, ये भी इसी में आएगा, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जो कूड़ा ले जाने वाली गाड़ी है उसको पकड़ के ले जाता है और बीच में कूड़ा यानी लोड भरा हुआ होता है और उसके पहियों की साइड में वो फिक्स पॉइंट रहता है उसका, ठीक है। तो वो भी सेकंड क्लास लीवर में आ जाएगी। थर्ड क्लास, ये सेकंड है बेटा, ये सेकंड कर लेना, ठीक है, सेकंड है। अब हम थर्ड क्लास की ओर चलते हैं। Third class, third class lever, third class lever, देखिए इसमें क्या आएगा बेटा, इसमें एफर्ट बीच में आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एफर्ट बीच में आ जाएगा। तो लिखते हैं effort, effort between, effort between the load and fulcrum, Effort between the load and fulcrum. तो इस एफर्ट को यहां पहुंचा दो, लोड को इधर ले आओ चाहे उधर ले जाओ, या फलक्रम और लोड किनारों पे रहेंगे और एफर्ट कहां आ जाएगा, बीच में आ जाएगा। तो देखिए इसको बनाते हैं, इधर क्या आ जाएगा, एफर्ट यानी पी, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका लोड डब्ल्यू। और इसके एग्जाम्पल की अगर बात करें हम, तो एग्जाम्पल है इसका, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है इसका फॉर्क। फॉर्क यानी कि चिमटा, आप परिचित होंगे इससे, ठीक है। यानी कुछ इस टाइप की कंडीशन होती है उसकी, इस टाइप से होता है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है इसका फिक्स रहता है, तो इधर ये फलक्रम हो गया, बीच में हम पकड़ के इस तरीके से, बीच में हम पकड़ के क्या लगाते हैं, एफर्ट लगाते हैं, उसको दबाते हैं ना, और यहां से पकड़ के वो क्या रोटी उठाता है, ठीक है। तो यहां पे क्या हो गया, लोड हो गया। तो ये थर्ड क्लास के लीवर का बहुत बेस्ट एग्जांपल है, इसको आप लिख सकते हैं। अब हम सेकंड टाइप के लीवर की ओर चलते हैं। सेकंड टाइप का जो लीवर है उसे बोलते हैं हम bell crank lever. Bell crank lever, देखिए बेल क्रैंक लीवर, देखिए बेल क्रैंक को समझिए, कुछ नहीं है, सिंपल है। जो क्लास फर्स्ट का जो लीवर पढ़ा था आपने उसी टाइप का होता है, बस इसमें क्या है, उसकी जो दोनों आर्म हैं, जो भुजाएं हैं, एक एफर्ट आर्म और एक लोड आर्म, इन दोनों को 90 डिग्री के एंगल पर कर दिया जाता है, ठीक है। यानी कि हमने फर्स्ट क्लास लीवर इस, कुछ इस प्रकार का देखा था, ये फलक्रम था, ये पी यानी कि ए थी यानी एफर्ट आर्म और ये लोड आर्म। अब इन दोनों को अगर मोड़ के 90 डिग्री के एंगल पर इस तरीके से कर दिया जाए, ये हमारा फलक्रम हो गया। अगर इधर को मैं हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली एफर्ट लगाऊं तो ये क्या हो जाएगा हमारा एफर्ट आर्म, और ये हमारा वेट उठाया जा रहा है इस तरीके से, और यहां से वेट उठाया जा रहा है यानी लोड उठाया जा रहा है, तो ये कौन सी आर्म हो जाएगी, लोड आर्म हो जाएगी। तो एफर्ट आर्म और लोड आर्म को अगर 90 डिग्री के एंगल पर कर दिया जाए वही क्या हो जाता है, बेल क्रैंक लीवर हो जाता है। तो आइए इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं, डेफिनेशन लिखते हैं। तो in this lever, in this lever, in this lever its two arm, its two arm is two arms are at 90 degree, 90 degree. Effort is applied, कैसे होता है, हॉरिजॉन्टली, ठीक है। Effort is applied, effort is applied horizontally, horizontally and weight is lifted, and weight is lifted, and weight is lifted vertically, and weight is lifted vertically upward, vertically lifted upward, ठीक है। तो ये आपने लिख लिया होगा, इसको साफ करके मैं डायग्राम बना के इसका लीवरेज निकाल के आपको बता देता हूं, ठीक है। तो इसका डायग्राम ड्रॉ करते हैं। ये मान लीजिए बेल क्रैंक लीवर है इस टाइप से, ये इसका फिक्स पॉइंट है, ठीक, ए एफ या फलक्रम, और ये इस पॉइंट को नाम दे देता हूं बी। ये पी एफर्ट लगाया जा रहा है, ये क्या है, एफर्ट है, ठीक है। ये डब्लू अपवर्ड यानी वर्टिकली ऊपर की ओर क्या उठाया जा रहा है, लोड, और ये हॉरिजॉन्टली एफर्ट लगाया जा रहा है। ये क्या है, फलक्रम, फलक्रम। और कितने पर है ये एफर्ट आर्म और ये 90 डिग्री पर, effort arm and load arm. तो इस एफ पॉइंट पर क्या ले लेंगे, मोमेंट ले लेंगे, ठीक है। तो मोमेंट लेने पर क्या हो जाएगा, P force P into A F, ठीक है, P into A F, ठीक है। ये इधर को घुमाने की प्रवृत्ति रख रहा है और ये इधर को घुमाने की प्रवृत्ति रख रहा है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज बराबर, ठीक है। तो is equal to, is equal to W into F B, W into F B, ठीक है। निकाल लीजिए, P को इसके नीचे पहुंचा दो, W upon P is equal to A F upon F B, A F upon F B, ठीक है। A F upon F B यानी ये क्या थी, एफर्ट आर्म, एफर्ट आर्म, और ये क्या थी, लोड आर्म, ठीक है। तो एफर्ट आर्म और load arm A F upon F B का जो रेशियो है वो क्या होता है, लीवरेज। तो A F upon B F या F B is equal to leverage, या फिर mechanical, mechanical advantage, mechanical advantage या फिर mechanical एडवांटेज भी इसको बोला जाता है। I hope कि आप सारा कॉन्सेप्ट बेल क्रैंक लीवर का समझ गए होंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट लीवर की ओर, जो कि लास्ट लीवर है हमारा, लास्ट टाइप ऑफ लीवर है, जो कि जिसका नाम है कंपाउंड लीवर, ठीक है। और इसके बाद ये हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा और इसके न्यूमेरिकल बचेंगे। तो ये लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, और उसके न्यूमेरिकल करेंगे, फिर न्यूमेरिकल के बाद में आपका, तो मैं आज इंट्रोडक्शन दे देता हूं कंपाउंड लीवर का, ठीक है। देखिए हमने सिंपल लीवर पढ़ा और बेल क्रैंक लीवर पढ़ा, उसमें केवल और केवल एक फलक्रम था, क्या था? एक फलक्रम था, ठीक है। अब हम यहां पर कंपाउंड लीवर में हम क्या देखेंगे? कंपाउंड लीवर में हम क्या देखेंगे? कंपाउंड लीवर में एक से ज्यादा फलक्रम मिलेंगे, यानी कि बहुत सारे सिंपल लीवर को जोड़ के बनाया जाएगा। तो चलिए आज देखते हैं, इसको देख ही लेते हैं कंपाउंड लीवर को, ठीक है। कंपाउंड लीवर में क्या बताया मैंने? एक से ज्यादा फलक्रम, एक से ज्यादा फलक्रम का मतलब क्या? बहुत सारे सिंपल लीवर को ऐड किया जा करके, जोड़ जोड़ करके कंपाउंड लीवर बनाया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता होगा? ऐसा इसलिए किया जाता होगा कि बहुत हैवी वेट को उठाने के लिए कम एफर्ट लगाना पड़े, ठीक है। बहुत ज्यादा हैवी वेट को उठाने के लिए कम एफर्ट लगाना पड़े, इसलिए हमें कंपाउंड लीवर की जरूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि हम उसकी क्या बढ़ा लेते हैं? एफर्ट आर्म बड़ी कर लेते हैं, ठीक है ना। तो आइए कंपाउंड लीवर को देखते हैं, आप लिखते जाइए मेरे साथ। Compound lever, this is a combination of, this is a combination of, किसका कॉम्बिनेशन है? टू और टू और टू और मोर, टू और more simple lever, two और मोर सिंपल लीवर्स, ठीक है। यानी दो या दो से अधिक लीवर का कॉम्बिनेशन है ये, ठीक है। And has two, and has two और मोर, अगर दो और दो से अधिक सिंपल लीवर होंगे तो उसी हिसाब से क्या होगा, फलक्रम भी उतने ही होंगे, ठीक है ना, यानी fix point. And has two और मोर फलक्रम, टू और मोर फलक्रम। तो कंपाउंड लीवर का यूज क्यों किया जाता है वो भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो compound levers, compound levers, compound levers is used to, is used to get more leverage, get more यानी बहुत ज्यादा लीवरेज प्राप्त करने के लिए, to get more leverage leverage than than simple levers, ठीक है। यानी compound levers is use to get more leverage, ठीक है। मोर लीवरेज का मतलब कम एफर्ट में ज्यादा लोड को उठा पाना, ठीक है। किसकी अपेक्षा? सिंपल लीवर्स की अपेक्षा, ठीक है। तो इसका डायग्राम बना के इसका लीवरेज निकालते हैं। देखिए कंपाउंड लीवर का लीवरेज कैसे निकालते हैं बताते हैं हम। देखिए कंपाउंड लीवर का मैं डायग्राम बनाता हूं, ये डायग्राम है। मान लीजिए यहां पर एक एफर्ट लगा रहे हैं हम P, ये A पॉइंट है, एक फलक्रम है ये यहां पर, यानी फिक्स पॉइंट, इसका नाम है E और ये हमारा B पॉइंट है, ठीक है। यहां से यहां पर मान लीजिए इस पॉइंट पर एक लोड है W, इसे हमें उठाना है, ये पॉइंट है हमारा F, ठीक है। और एक फलक्रम है यहां पर, इस पॉइंट को हम D नाम दे देते हैं, ठीक है, और ये पॉइंट है C। तो इस लोड की कारण इधर एक इस आर्म पर एक आर रिएक्शन काम करेगी और ये रिएक्शन है तो इसके अपोजिट रिएक्शन भी एक काम करेगी आर, ठीक है। इसमें कितने लीवर ऐड कर दिए हैं मैंने? दो लीवर ऐड कर दिए हैं, एक ये है इसके परितः और एक इस फलक्रम के परितः, ठीक है। तो इसका लीवरेज निकालते हैं बेटा। हमेशा याद रखना मोमेंट उसी के सापेक्ष लिया जाएगा जो पॉइंट फिक्स होगा, यानी इसमें पॉइंट कहां पे फिक्स है, ई पॉइंट और डी पॉइंट। तो सबसे पहले मोमेंट कहां से लेंगे, ई पॉइंट के लिए, ठीक है। तो taking moment about E, taking moment about E, ठीक है, क्या हो जाएगा, R into E B. R क्या है, फोर्स ही लग रहा है, रिएक्शन फोर्स है एक, ठीक है। तो E B R into E B, ठीक है। ई बी क्यों लिया, क्योंकि फिक्स पॉइंट तक की परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेते हैं।
Is equal to P into A E, क्या हो जाएगा, P इंटू ए ई, ठीक है। आर की वैल्यू निकाल लूंगा मैं, R is equal to P into A E के अपॉन में क्या आ जाएगा, E B, A E upon E B, ठीक है। इसे इक्वेशन वन नाम दे दूंगा, ठीक है। अब इस पॉइंट के अबाउट क्या ले लेंगे, मोमेंट ले लेंगे, taking moment about point, about point D, ठीक है। तो एक फोर्स ये है और एक लोड ये फोर्स है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आर इंटू डिस्टेंस हमेशा याद रखना फिक्स पॉइंट से ही लेंगे, ठीक है, यहां से मत ले लेना। I hope आप समझ पा रहे होंगे कहां से लेनी है, फिक्स पॉइंट से। तो D C R, R into D C या C D, R into C D is equal to इस फोर्स यानी लोड के लिए डब्ल्यू इंटू डी एफ या F D, W into F D, ठीक है। यहां से भी मैं आर की वैल्यू निकाल लूंगा, R is equal to W into W into F D upon C D, W into F D upon C D. तो ये सेकंड नंबर का इक्वेशन हो जाएगा, सेकंड नंबर का इक्वेशन हो जाएगा। अब now, now equation, equation one and two, ये भी आर के इक्वल है, ये भी आर के इक्वल है, ठीक है। इन दोनों को इक्वल कर देंगे और लिखेंगे, यानी कि इसके इक्वल ये है, दोनों को इक्वल रख देंगे हम। तो P into A E upon E B is equal to W is equal W into F D upon C D, F D upon C D. I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो इस ऊपर वाले को मैं थोड़ा साफ कर देता हूं, यहां लिख, लिखूंगा मैं। अब देखो ये हो जाएगा आपका P को W के नीचे ले लेंगे, W अपॉन P, क्या होता है W upon P, mechanical advantage, ठीक है। और ये आ जाएगा आपका इधर, ये वाला कौन, ये F D upon C D इस इसके अपॉन में पहुंच जाएगा, तो ये पलट के क्या हो जाएगा, C D upon F D, यानी A E A E upon E B into इसके नीचे ये आ जाएगा, और ये फिर पलट के मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, C D upon F D, C D upon F D. तो आप ध्यान से देखना, A E upon E B, A E upon E B क्या है, एफर्ट आर्म लोड आर्म, ठीक है, किसकी, फर्स्ट लीवर की, एल वन, ठीक है। सेकंड लीवर की C D, C D upon F D, C D क्या है बेटा, एफर्ट आर्म, लोड आर्म क्या है, एफ डी। तो क्या होता है ये लीवरेज एल वन का, सॉरी एल टू का, ठीक है। अगर मैं इसमें एक और लीवर जोड़ देता, तो उसका भी एक और जोड़ता, उसका भी ऐसे ही निकलता, तो ये series dot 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 चलती रहती है, ठीक है। और कंपाउंड लीवर का mechanical एडवांटेज यही होता है। आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। आज हमने आपका मोमेंट चैप्टर का थ्योरी टोटल खत्म कर दिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके न्यूमेरिकल देखेंगे, और पहले आप पूरी थ्योरी को पढ़ के आइए। अगर नहीं भी समझ में आया है तो फिर से वीडियोस को देखिए, क्योंकि बिना थ्योरी के न्यूमेरिकल आपके समझ में नहीं आएंगे। साथ ही साथ अगर आपका कोई डाउट है, अगर आपको कोई समस्या है, तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और भी अगर किसी प्रकार का आपका क्वेश्चन है तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे JE CLASSES Meerut official app को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें online classes, PDF, online test series, doubt clearing session कराए जाते हैं। तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।